नमस्कार दोस्तों आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वावत है तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आए हूँ एक मसालेदार चटपटी भुजिया भिंडी तो चलिए दोस्तों रेस्पी स्टाट करते हैं तो दोस्तों मैंने लिया है यहां पे 500 ग्राम भिंडी इसे दोर्हिता है दोक कोटन कपड़े से पोच लिया है अब आप अब इसे प्रॉट कर लेंगे गिए अरत इस तरह से बीच मी मैं से कट कर लेंगे और गाल क्टेषई विंडी तो नहीं है अब इसे हम फ्राइ कर लेंगे जत्ता के बिल्डी फ्राइब और आखा कर लेते हैं अब में लिए एक बावल बावल में डालोंगी दो बड़े चमाज धनिया पाउडर आदा चमाज छल्दी पाउडर आदा चमाज लाल मिर्चा पाउडर आदा चमाज जालोंगी जीरा मिर्च पाउडर लेसुन की कुछ कलियां इसे में दरदरा कूट लिया है अब मैंसलों में पाई डाल के इसका खूल बना लोंगी इस तरह से लेसुन डालने से सबजी की फ्लेवर बहुत ही जबर जस्त हो जाती है टेस्ट विंदी हमारी करेंगे इसी तरह से प्राई करेंगे एक बर्तन में निकाल लेंगे मैं उसी पैन में तीन बड़े चमाज तेल डाला है इसमें मैं डालूंगी हाफ टी स्पून मेथी दाना और एक पिन छीएंग डालेंगे मसालो को अच्छी तरह से भूनेंगे इसमें और कुछ मसाला एड नहीं करना है बसे सिंपल सी रेसिपी है मसाला भूनके हो गया है अब इसमें सादा नुसार नमक एड करेंगे इसमें डाल दूंगी मसालो ने आए आए याए लिए दोस्तों देखे इतना चेस्टी सजी तेयार हुई है अब इसमें डाल लेंगे थोड़ा सा धनियाँ यह विंदी खाने में बहुत ही स्वाधिस्थ होती है इसे आप दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं, रोटी के साथ खा सकते हैं बहुत ही अमी होती है पेश बहुत ही जबरजस्थ होता है इसे लेसुनी विंदी भी बोल सकते हैं दोस्तों हमारा मसाला भुजिया बिंडी तयार है यह खाने में बहुत ही टेस्टी होती है यह इजी रेसिपी है आप लोग इसे जरूर ट्राइ करियेगा अगर आपको आज की मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक करिये शेयर करिये मेरे चैनल को सब्सक् बाइ थनक्यू त्रॉचिं झाटने गडिये यह तक्रिया के बाइक करेंडेश झाल को लोग दोगे का वाजिए प्रॉचिं पार देका वाजिं